अस्सलाम वालेकुम hello I Muniza Riaz welcome to my channel. तो बात करेंगे टर्किश शोज़ की। आ, मैंने जो टर्किश शोज़ देखे हैं स्पेशली कुछ ऐसे शोज़ हैं जो सिमिलर आपको लगेंगे कॉन्सेप्ट सिमिलर लगेगा। माना उसमें बहुत चीज़ें ऐसी हैं कि डिफरेंटली स्टार्ट हुई हैं बट हुई हैं। पर कॉन्सेप्ट सेम ऐसा है कि एक ऑफिस में काम करने वाले बॉस हैं और फिर उनकी एम्प्लॉय हैं या सेक्रेटरी हैं या उनकी कहीं ना कहीं चाहे थोड़े परसेंट की ही पार्टनर हो पर पार्टनर हैं। तो इस तरह के कुछ शोज जो मैंने देखे एंड I realise कि अरे देखा जाए तो ये काइंड ऑफ सेम सा आइडिया है बॉस और एम्प्लॉय वाला, और शायद वो वर्क भी करता है, वो रोम कॉम सा होता है और शायद वो वर्क करता है, लोगों को पसंद आता है। मुझे इतना पसंद आया और मैंने चार शो अब तक देखे हैं, I don't know और कितने इस तरह के बने होंगे, लेकिन ये टर्किश शोज वैसे तो हमने इंडिया में भी देखे हैं, पाकिस्तान में भी इस टाइप के सिमिलर आइडियाज़ देखे हैं, लेकिन एक ही जगह पे बहुत सारे ऐसे ही शोज मतलब जो भी और मैं मैंने देखे हैं तो मुझे लगा कि इस पे बात करते हूँ, मुझे चारों ही बहुत पसंद है किसी ना किसी रीज़न से। तो पहले मैंने जो फर्स्ट शो देखा था asklaftananlamaz, और ये मेरा फर्स्ट टर्किश शो था जो कहीं मैं ऐसी यूट्यूब पे कुछ सर्च कर रही थी और इसके जो कपल थे उनका कोई वीडियो मेरे सामने आ गया था और फिर मैंने वो देखा, फिर मैंने कहा यार ये मुझे उर्दू में नहीं देखना है, मुझे इसे इसी की लैंग्वेज में देखना है, मुझे इनकी इनकी लैंग्वेज सुननी है। और मैंने फिर ढूंढ के इंग्लिश सबटाइटल के साथ इस शो को देखा और इसमें थे burakdeniz थे, handeerçel थी, हांदे अर्चेल, क्योंकि इनके जो नाम में भी जो सी है और सी के नीचे कुछ है तो वो वर्ड ही अलग हो जाता है, अल्फ़ाबेट ही अलग साउंड होता है। तो अगर सिर्फ सी है तो वो जा बन जाता है, अगर सी के नीचे कुछ है तो वो चा बन जाता है। तो हांदे अर्चेल जो हैं तो वो थी और उसमें आ, मतलब बुराक का करेक्टर था मुराद और हांदे का हयात, और वो बुराक जो थे वो ऑफिस में बॉस हैं। और ये स्टोरी चाहे किसी तरह से भी शुरू हुई हो बट एंड अप वो इन्हीं के ऑफिस में होती हैं एज एन एम्प्लॉय, वो भी किसी और आइडेंटिटी के साथ। फिर उन दोनों में प्यार हो जाता है। फिर जब इनकी हकीकत सामने आती कि इन्होंने तो किसी और की आइडेंटिटी यूज़ की है तो थोड़ी सी दूरी आती है। फिर वो इनको सबक सिखाने के चक्कर में या प्यार जो हो गया है वो छोड़ नहीं सकते हैं, इनसे शादी ही कर लेते हैं। फिर थोड़ा सा टॉर्चर चलता है, फिर दोबारा से मतलब पैचअप हो जाता है ऑल एंड ऑल बट बहुत इंटरेस्टिंग था, बहुत मुझे तो मतलब फ़र्स्ट देखा था, मुझे बहुत अच्छा भी लगा था। उनके रोमांस भी बहुत अच्छे होते हैं, बड़े खुल के होते हैं। तो वो भी एक चीज़ मुझे लगती है कि मतलब क्या होता है ना कि जब आप किसी करेक्टर में और अगर आप उस करेक्टर को उस तरह से नहीं निभाएँ, वो फीलिंग्स जो आप नॉर्मल लाइफ में अपने किसी भी लवर के लिए फील करते हो या हस्बैंड के लिए फील करते हो या वाइफ के लिए फील करते हो तो वैसा ही टच होना चाहिए। मैं नहीं कह रही पूरा का पूरा हो जाए, लेकिन देखने की हद तक उतना होना बहुत ज़रूरी होता है कि वो फील वहाँ रहे, वो समझ में आए, वो महसूस हो। तो मुझे टर्किश शो में ये वाली चीज़ बहुत दिखती है। हाँ कुछ चीज़ें मुझे लगता है कि इतना ज़्यादा भी नहीं होनी चाहिए, बट फिर भी बहुत हद तक बहुत रियल लगता है। जो रिलेशनशिप्स को जिस तरह से दिखाते हैं। स्टोरी वाइज भी देखा जाए तो अच्छा है, इंटरेस्टिंग है। हाँ जैसे कि उमूमन हर शो में आपको कहीं ना कहीं स्पेशली जो सीरीज़ होते हैं उनमें आपको कहीं ना कहीं थोड़ी ड्रैगिंग तो दिखती ही दिखती है। तो इसमें भी बीच में कहीं थोड़ा सा लगा कि ज़्यादा करने के चक्कर में खींच दिया, बट है बहुत इंटरेस्टिंग और मुझे बहुत मज़ा आया था जब मैंने इसका फर्स्ट शो टर्किश देखा था। बाद में सिमिलर ही कहूँगी आइडिया erkencikuş कश, इसमें भी वही बात है। erkencikuş में भी ऑफिस से रिलेटेड ही है, वो उस ऑफिस में काम करने आती है, वहाँ वो जो बॉस होते हैं वो अनजाने में उनके दो लोगों के बीच में किस हो जाता है, फिर वो एक दूसरे की कहीं ना कहीं तलाश में होते हैं कि वो कौन थी या वो कौन था जो अंधेरे में मेरे से ऐसा मतलब टकरा गया और ऐसा सब कुछ गलतफहमी में हो गया। तो वो वाली चीज़ की बेस पे फिर वो साथ काम कर रहे होते हैं, एक दूसरे से कहीं ना कहीं अट्रैक्ट होते हैं और फिर एंड में पता चलता है, मतलब एंड नहीं, मतलब एक टाइम पे आके पता चल जाता है कि वही लोग, वही इंसान है जो उधर एक रूम में गलत फहमी में किस कर लिया था। और फिर उसके बाद उनकी स्टोरी, दूरी, फिर मिलना एंड ऑल एंड ऑल। तो वो भी कहीं इस ऑफिस से ही रिलेटेड था। asklaftananlamaz भी ऑफिस से ही रिलेटेड था। फिर मैंने जो एक शो देखा heryerdesen, ये भी ऑफिस से ही था। वैसे स्टार्ट घर से होता है लेकिन बाद में वही उनके मैनेजर, उनके ऊपर के मतलब बॉस निकलते हैं और फिर उसके बाद वहाँ की भी कहानी यही इस तरह की है। थोड़ा डिफरेंस है, डेफिनेटली डिफरेंट है कि भाई वो एक घर में भी साथ ही रह रहे होते हैं, फिर वो ऑफिस में भी साथ ही होते हैं, लेकिन वो ऑफिस से रिलेटेड ही है, वो भी ऑफिस से रिलेटेड ही है, उस asklaftananlamaz भी ऑफिस से रिलेटेड है। फिर मैंने एक और जो शो देखा sencalkapimi, वो भी अगर देखे तो शुरुआत किसी और सोच के साथ ज़रूर हुई है। कंप्लीटली मैं नहीं कहूँगी कि हर एक का सेम ही आइडिया है, नहीं, बट वो एंड अप ऑफ़िस के ही में मतलब हो रहे हैं कि वो ऑफ़िस में अपने साथ उनको भी लगा लेते हैं और फिर उसके बाद वहाँ एक आ, कहते हैं ना कि नकली इंगेजमेंट होती है, फिर उसके बाद वो असली में हो जाता है सब कुछ, फिर असली का प्यार, असली का सब कुछ, उसमें भी बहुत दूरियाँ भी आती हैं, जैसे मैंने बोला बीच में थोड़ी ड्रैग कर लेते हैं वो लोग समटाइम स्टोरी, तो वो भी है। लेकिन सारे शोज़ की अपनी एक खूबसूरती है, अपने हर कपल की अपनी एक ब्यूटी है और स्टोरी वाइज भी जैसे मैंने बोला रोम कॉम है, ऑफिस वाला आइडिया सिमिलर है कि एम्प्लॉय और बॉस वाला, लेकिन बाकी सारी स्टोरी सबकी अपनी अपनी अलग ही है। लेकिन एक चीज़ मैंने बहुत नोटिस की है दो तीन शोज़ में तो स्पेशली, कि जब भी इनके ऑफिस में कोई काम कर रहा है, इस ऑफिस को गुजरना ही पड़ता है, इसके या तो बंद हो जाता है या फिर बहुत डाउन आपको दिखाएंगे, ऑफिस में प्रॉब्लम्स आ गए हैं। वो हर एक शो में है, चाहे वो asklaftananlamaz हो, उसमें भी वो उनके मतलब दो भाई होते हैं, सौतेले होते हैं, उस चक्कर में वो बड़ा भाई पूर्व की जो मतलब जो उनकी सौतेली माँ है वो चाहती हैं कि वो बिजनेस पैसा इसको मिले, ये उसको दे देता है वो ऑफिस, पर फिर भी कहीं ना कहीं उनको मतलब वो जाहिर सी बात है आइडिया तो यहाँ होता है, तो वो फिर कुछ और प्लान कर लेते हैं अपने लिए कि मैं ऐसे ये एक बिजनेस शुरू कर लूँगा ना, लेकिन नुकसान तो उठाना पड़ता ही है, निकलना ही पड़ता है, छोड़ना ही पड़ता है। तो ऐसा थोड़ा इसमें भी दिखाया। erkencikuş में भी ऑफिस बंद हो जाता है, फिर लड़की ही के किसी काम की वजह से वो दोबारा से वो लोग वापस आते हैं, वो एक हेल्प होती है, एक आ, मतलब इतना डाउन चले जाते हैं इतने बड़े ऑफिस वाले जिनकी एम्प्लॉय रिच हो जाती हैं एक तरीके से, और उनकी हेल्प से वो पार्टनर बन के फिर दोबारा से अपना शुरू करते हैं। उनके मतलब फादर्स तो रिटायर हो जाते हैं, जो लड़के हैं जो बॉस हैं वो इतने मतलब गलत किसी ना किसी तरीके से चले जाते हैं कि उनकी कंपनी को भुगतना पड़ता है। तो ऐसा सा इसमें भी दिखाया था यही। फिर अगर मैं बात करूं heryerdesen की, उसमें भी यही होता है, ऑफिस के किसी एक एम्प्लॉय की वजह से वो ऑफिस बंद ही करना पड़ता है उन्हें, लोग अनएम्प्लॉयड हो जाते हैं ऑल एंड ऑल। तो ये भी इसमें भी था। sencalkapimi में भी यही होता है कि फिर वो चले गए बॉस, फिर वो दोबारा से शुरू करते हैं, आते हैं और फिर वो आइडिया पे वर्क करते हैं, कंपनी किसी न किसी वजह से बैंकरप्ट हो रही है, आ, उनके कार्ड वर्क नहीं करते, तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें काइंड ऑफ सिमिलर सिमिलर हो जाती है। मतलब आप इसे कह सकते हैं कि मतलब प्यार में पड़ के बंदा क्या लुट ही जाता है। <laughs> तो वैसी वाली बात मुझे दिखी, मैंने कहा ये हर बार ही क्यों हो रहा है भाई, प्यार में पड़ रहे हैं तो बॉस जॉब मतलब काम से ही उनका काम ही सही नहीं चल रहा है। खैर दो में तो ऐसा किसी और की वजह से बेसिकली होता है और बॉसेस को ऐसे दिखाया है कि वो इतना वो रखते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं कोई ना कोई उनकी कमज़ोरी उनकी कंपनी को हमेशा जो है ना ऐसे ही स्ट्रगल में डालती है। तो एनीवेज मुझे ये टर्किश शोज़ बहुत अच्छे लगते हैं और मैं देखती हूँ, और ऐसे नहीं है कि यही सारे शो देखे मैंने, मरियम देखा है जिस जो फुरकान का था, या फुरकान के और भी दूसरे शोज़ मैंने देखे हैं। बुराक और हांदे का भी देखा था, अभी एक और नया शो आया था उनका, तो वो मगर वो मैंने अभी पूरा देखा नहीं तो उस पर मैं बात नहीं करना चाहती हूँ क्योंकि वो मुझे अभी कंप्लीट करना है, उसके कुछ ही एपिसोड्स देखे हैं। तो ऐसे बहुत सारे शोज़ हैं जो कि बहुत इंटरेस्टिंग भी हैं, और मुझे तो आजकल होता है कि कोई मुझे सजेस्ट करे, भाई अच्छा शो सजेस्ट करो, मुझे देखना होता है, फिर उस पर बात करनी होती है। लेकिन ये सारे शोज़ में ये सारे जो कपल हैं, जैसे कि बुराक का, जैसे asklaftananlamaz में बुराक का करेक्टर मुराद था, हांदे का हयात था, एरकेंची में canyaman और demet özdemir थे, और जान का करेक्टर का नाम भी जान ही था और डेमिट के करेक्टर का नाम सनम था। फिर उसके बाद heryerdesen में furkanandıç है और उनका करेक्टर डेमिर था, और aybükepusat है और उनका करेक्टर सलीम था। फिर ये sencalkapimi में karembursin हैं जिनका करेक्टर सरकान था, और handeerçel हैं, handeerçel हैं जिनका करेक्टर एदा था। तो इस तरह और भी जैसे मैंने मरियम की बात करी या और दूसरे भी मैंने देखे हैं, बट मुझे ये सिमिलैरिटी इन चारों में दिखी थी, तो मैंने इस बेस पे इन चार का को मेंशन किया है कि काइंड ऑफ ऑफिस से रिलेटेड ही मिलेगा आपको स्टोरी, जिस किसी ना किसी रीज़न से ज़रूर स्टार्ट हुई है, लेकिन हैं वो एंड अप लड़की वहीं उनके ऑफिस में ही होती हैं। और इन चारों जो शो में ये मुराद ही बॉस हैं या जान ही बॉस हैं या डेमिर बॉस हैं और सरकान बॉस है, तो आदमी ही कहीं ना कहीं बॉस है, और जो ये हीरोइन है ये कहीं ना कहीं एंड अप हो रही हैं और उस कंपनी का पार्ट बन जा रही हैं, या उधर कंपनी में रहते हुए कुछ और काम करके उनको वहाँ सक्सेस मिल गई है। तो ऐसा बहुत हमें देखने मिला है, लेकिन इंटरेस्टिंग है। और मुझे नहीं पता आप कितने टर्किश ड्रामे देखते हैं, मुझे तो बहुत अच्छे लगते हैं टर्किश ड्रामे।
और मज़ा आता है, जबकि बहुत ज़्यादा उनकी लैंग्वेज तो समझ नहीं आती है, बट इंग्लिश सबटाइटल के साथ देख लेते हैं या फिर उर्दू या हिंदी डबिंग में तो भी देख सकते हैं। तो यूट्यूब पे भी मिल जाता है, डेली मोशन पे भी मिल जाता है और इनकी ख़ुद की भी साइट्स होते हैं, आप उस पर भी जाके देख सकते हैं। तो बड़े इंटरेस्टिंग होते हैं, अगर कोई देखता है तो आप भी अपने फेवरेट्स मुझे बता सकते हैं। अगर कुछ ऐसा है जो मैंने नहीं देखा है और बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरी है तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा कि आप अगर मुझे सजेस्ट करोगे और मैं देख पाऊँगी। और अगर आपने ये नहीं देखे तो आप भी ज़रूर देखें। अगर आप Rom-Com वाले बंदे हैं, आपको रोमांस पसंद है तो ये बहुत अच्छे हैं, चारों भी बहुत अच्छे हैं किसी न किसी रीज़न से मुझे तो पसंद है। और भी बहुत से Rom-Com होंगे जो मुझे देखने बाकी हैं, मैं definitely I will search and watch. तो मैं ने सोचा इस पर एक वीडियो बनाऊँ। मैं इतने टाइम से मतलब देख रही हूँ, ये लास्ट ईयर से मैंने बहुत देखना शुरू किया है। बेसिकली Turkish drama almost साल होने को आ रहा है मुझे, और उसमें मैंने बहुत से ऐसे शोज़ देखे हैं और फिर जब ये ख़त्म हो जाते हैं फिर मैं इनको ही बार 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 देखती हूँ। मतलब erkencikuş तो मैंने six to seven time already I watched and then heryerdesen भी मैंने ऐसी कुछ दो तीन बार तो देख ही लिया है या ज़्यादा देख लिया होगा। sencalkapimi अभी मैंने देखा है, वन टाइम ही देखा है उसको, पर उसके भी कुछ ना कुछ जाके मैं देखती हूँ मगर बहुत कम। asklaftananlamaz भी एक टाइम पे मैंने बहुत देखा था, लेकिन ये मैंने 2019 में 20 में ऐसे देखा था और फिर उसके बाद मैंने बहुत टाइम तक आ, मतलब समझे लास्ट ईयर तक 23 तक मैंने फिर कोई Turkish drama नहीं देखा था। लेकिन अब मैं बहुत देखने लगी हूँ और मैं सर्च भी करती हूँ। तो अगर आपको भी कोई पता है तो आप मुझे सजेस्ट कर सकते हो और हम डेफिनेटली उस पर बात कर सकते हैं Turkish शोज़ पे। अभी तो मैंने ये चार एक से आइडियाज़ वाले हैं तो इसलिए ऐसे बनाया है, लेकिन अगर आप चाहें तो फिर मैं इन पे अलग अलग भी रिव्यू कर सकती हूँ जो चारों शो हैं, क्योंकि हर किसी की कहीं ना कहीं स्टोरी अलग ही है। It's not like it's same, all are different stories. It's just that the somewhere the ideas are similar, like a office uh, boss and then the employee or secretary or तो वो वाली बात है। तो इस लाइक तो ऐसा लगता है कि अरे हाँ यार ये कहीं ना कहीं सिमिलर है ऑफिस की वजह से, और फिर वही रोमांस एंड then चीज़ें। तो मुझे एक चीज़ बहुत अच्छी लगती है इनके शोज़ में कि मैंने कभी भी नहीं देखा है, जैसे कि हमारे यहाँ बहुत लड़कियों को ऐसा दिखा देंगे कि वो ही आ, हर तरफ जो है क्या बोलते हैं अपने बलिदान की देवियाँ हैं और ऐसा है, ऐसा नहीं है। ये पूरी ये लड़कियाँ फाइट करती हैं, अपना पूरा लेती हैं, उन आदमी को बत नाक रगड़वाती हैं कि भाई ये नहीं चलने का कि तुम जो बोलोगे वो ही नहीं चलने का है। यहाँ हमारा भी है और हमारे तरीके से भी काम चलेगा। तो वो वो मुझे बहुत अच्छा लगता है क्योंकि क्यों क्यों हर वक्त लड़की को झुकना ही क्यों है? हाँ जहाँ वो गलत है डेफिनेटली वो अपनी गलती एक्सेप्ट करके बिल्कुल सॉरी होती हैं और हमेशा ये सारे शोज़ में ऐसे देखने आपको मिलेगा कि जहाँ वो गलत गई हैं, उनकी कोई गलती है, वो डेफिनेटली सॉरी होती हैं, उसके लिए माफ़ी चाहती हैं। करेक्ट करने की कोशिश करती हैं, मनाती हैं, सब कुछ करती हैं। लेकिन जहाँ वो गलत नहीं है तो ज़बरदस्ती के किसी का लेती भी नहीं है। तो वो वाली चीज़ मुझे बहुत अच्छी लगती है और यही होना भी चाहिए। ये हमारे यहाँ कुछ ज़्यादा ही दिखा देते हैं, लड़की बलिदान की देवी बनेगी, सहेगी तो ही टीआरपी मिलेगी और हमें नहीं देखना आपका शो, क्योंकि ये सेम सेम अब बहुत बोरिंग हो गया है। और हाँ वुमेंस का होता है ज़्यादा स्ट्रगल चीज़ों को लेके, वो मानते हैं हम कि हम, हमें खुद भी होता है कि हम यार फैमिली का बड़ा सोचते हैं, करते हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं, वो भी सोचती हैं अपनी फैमिली इसका, उनके शोज़ में वो भी दिखाते हैं कि वो कितना अपनी फैमिली के लिए सोचती हैं, अपने पेरेंट्स के लिए सोचती हैं, उनका भी पूरा ध्यान हो, उनकी मर्ज़ी के बगैर कुछ ना हो वाली बात देखने मिलेगी आपको, इन चारों में मिलेगी, अपने पेरेंट्स को इतना रिस्पेक्ट देते हैं, तो वो वाली चीज़ आपको इधर भी मिलेगी। लेकिन हमारे यहाँ कुछ इतना भाई शक्तिमान का कुछ बना देते हैं कि भाई वही है सब कुछ, तो मुझे थोड़ा उससे इशू होता है, इसीलिए मुझे Turkish ड्रामे बहुत अच्छे लगते हैं। तो एनीवेज, अगर आपको मेरा ये छोटा सा डिस्कशन, रिव्यू, सजेशन, आप जो कहना चाहो, अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करके रखें ताकि नेक्स्ट टाइम मैं किसी और टॉपिक के साथ जब कुछ लेकर आऊँ तो आपको नोटिफिकेशन आ जाए। और प्लीज़ अगर आपने टर्किश ये ड्रामे नहीं देखे तो ज़रूर देखें। मुझे तो Turkish ड्रामे भी पसंद है, उनके आर्टिस्ट भी बहुत पसंद हैं और मुझे तो बहुत मज़ा आता है उनके, जबकि लैंग्वेज मुझे इतना नहीं समझ आती मगर मुझे बहुत मज़ा आता है देखने में। और मैं चाहती हूँ, दिल से चाहती हूँ कि मैं भी टर्किश लैंग्वेज सीखूँ, टर्की जाऊँ एंड ऑल। तो यस, आजकल तो यही चल रहे हैं, तो मेरी ज़िंदगी में तो यही चल रहा है। तो एनीवेज, अपना बहुत ख्याल रखें, बाय बाय।